दोस्तों आज की इस ट्यूटोरियल वीडियो में मैंने आपको ये दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, इंजाज में अभी बहुत ही बढ़िया ऑफर चल रहा है दोस्तों। इंजाज में कैसे अकाउंट ओपन करना है दोस्तों, enjaz app में कैसे रजिस्टर्ड करना है दोस्तों। ऑफर चल रहा है दोस्तों, इंटरनेशनल ट्रांसफ़र फ्री है दोस्तों, बिल्कुल फ्री है दोस्तों, कोई भी चार्ज नहीं है, कोई भी फीस नहीं है, कोई भी बेट नहीं है दोस्तों, बिल्कुल फ्री है दोस्तों। तो enjaz app जल्दी से डाउनलोड करो, प्ले स्टोर में जाओ, प्ले स्टोर में जाके enjaz bank टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद दोस्तों देखिए enjaz app आ चुका है, ये डाउनलोड करो। तो मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है दोस्तों, मैं ओपन कर रहा हूँ। ओपन करके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कैसे रजिस्टर करना है enjaz app में। तो दो, दोस्तों मेरा नाम है सादिक, आप देख रहे हैं Sadik Choudhury 24 YouTube channel. चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं प्ले स्टोर ओपन कर रहा हूँ, सॉरी प्ले स्टोर नहीं है, मैंने पहले से ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है इंजाज। तो अभी ओपन हो रहा है। ओपन ओपन होने के बाद दोस्तों देखिए पहले लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए, मैंने लैंग्वेज सिलेक्ट कर दिया ऑलरेडी इंग्लिश। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों देखिए यूज़र नेम पासवर्ड, तो मैंने अभी तक तो रजिस्टर्ड नहीं किया, तो मैंने रजिस्टर्ड में क्लिक कर रहा हूँ। आप पहले से ऑलरेडी रजिस्टर्ड करके रखा है तो दोस्तों यूज़र नेम आईडी और पासवर्ड मार के लॉगिन कीजिए। तो मैं रजिस्टर्ड कर रहा हूँ अभी। उसके बाद नीचे आइए दोस्तों, नीचे आके देखिए दोस्तों गेट स्टार्टेड, उसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आईडी एकामा नंबर, इसमें एकामा नंबर टाइप कीजिए। तो दोस्तों मैंने एकामा नंबर टाइप कर दिया। उसके बाद नीचे देखिए दोस्तों ये जो एग्री है ये इसमें टिक मार्क दीजिए। टिक मार्क करने के बाद दोस्तों नीचे नीचे देखिए I am ready, उसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अपना मोबाइल नंबर टाइप कीजिए। तो मैं मोबाइल नंबर टाइप कर रहा हूँ दोस्तों। मोबाइल नंबर टाइप करने से पहले जीरो जीरो टाइप मत कीजिए दोस्तों, जीरो छोड़ के फाइव से टाइप कीजिए। तो दोस्तों मैंने मोबाइल नंबर टाइप कर दिया, ऑलरेडी टिक मार्क आ चुका है। उसके बाद ईमेल, ईमेल दोस्तों ऑप्शनल, आप टाइप कर सकते हो या छोड़ सकते हो, कोई भी मुश्किल नहीं है। तो मैं ईमेल टाइप कर रहा हूँ दोस्तों। मैंने मोबाइल नंबर टाइप कर दिया, ईमेल टाइप कर दिया। उसके बाद दोस्तों डेट ऑफ बर्थ, आप डेट ऑफ बर्थ टाइप कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट कीजिए दोस्तों। दोस्तों मैंने मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ टाइप कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों, नेक्स्ट में क्लिक कीजिए। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आ चुका है दोस्तों सेवन थ्री सेवन थ्री।
चूज योर एड्रेस, तो ये है मेरा एड्रेस है दोस्तों, ये चूज करने के लिए बोल रहा है तो मैं चूज कर दिया। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है, उसमें क्लिक कीजिए। नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए ऑटोमेटिकली आ, आ चुका है अपना building number, district, additional number. तो मैं स्ट्रीट बस टाइप कर रहा हूँ, पोस्टल कोड, सिटी ऑटोमेटिकली आ चुका है दोस्तों। दोस्तों मेरा जो स्ट्रीट का नेम है वो भी टाइप कर दिया। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट में क्लिक कीजिए। दोस्तों मैंने स्ट्रीट नेम ऑलरेडी ऑलरेडी लिख दिया। उसके बाद दोस्तों नीचे देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है, उसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों टाइटल सिलेक्ट कीजिए, इसमें क्लिक करके एमआर सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद डन। उसके बाद मैरिटल स्टेटस सिलेक्ट कीजिए, सिंगल। उसके बाद एजुकेशन लेवल, तो एजुकेशन लेवल मेरा है हायर स्टडीज़। उसके बाद है लैंग्वेज, लैंग्वेज इंग्लिश कीजिए। उसके बाद रेसिडेंस ओनरशिप, तो यहाँ पे विथ फैमिली। उसके बाद residence type, villa, floor, apartment, तो इसमें फ्लोर टाइप कीजिए। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट डन कीजिए। नीचे डन करने के बाद फिर और एक बार रिव्यू कीजिए। करने के बाद दोस्तों नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट, उसमें क्लिक कीजिए। उसके बाद आई वर्क इन प्राइवेट। उसके बाद है दोस्तों माय जॉब पोजीशन, ये सिलेक्ट कीजिए कौन सा जॉब कर रहा है। तो यहाँ पे सर्च भी कर सकते हो।
ड्राइवर कोई भी सिलेक्ट कीजिए, आप कौन सा जॉब कर रहे हैं ये सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद डन। एम्प्लॉयर नेम, अपना कफिल का नाम लिख दीजिए। तो कफिल का नाम मैंने लिख दिया। उसके बाद सिटी सिलेक्ट कीजिए, Jeddah. उसके बाद डन। तो दोस्तों यहाँ पे फिल करने के बाद नेक्स्ट कीजिए। उसके बाद दोस्तों फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन मंथली इनकम यहाँ पे टाइप कीजिए, how much you are depositing monthly. तो मैं टू थाउजेंड कर रहा हूँ। तो दोस्तों मंथली इनकम टाइप करने के बाद दोस्तों सोर्स ऑफ इनकम ये सिलेक्ट कीजिए। तो दोस्तों मंथली इनकम टाइप करने के बाद सोर्स ऑफ इनकम टाइप कीजिए, सैलरी, रिसीविंग इनकम, कैश। तो दोस्तों method of receiving income type करने के बाद यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए दोस्तों रिमिटेंस एंड करेंसी एक्सचेंज। उसके बाद नेक्स्ट, अदर इनकम सोर्स इसमें क्लिक कीजिए। तो दोस्तों एडिशनल इनकम टाइप करने के बाद सोर्स ऑफ इनकम टाइप कीजिए। उसके बाद ऐड अनदर इनकम सोर्स, नहीं ये भी दोस्तों छोड़ सकते हो, कोई भी मुश्किल नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों इनकम और आउटगोइंग ट्रांसफ़र टाइप कीजिए, इनकमिंग ट्रांसफ़र। उसके बाद दोस्तों इनकमिंग और आउटगोइंग ट्रांसफ़र सिलेक्ट कीजिए आपका मर्जी से। उसके बाद नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों tax resident of countries outside Saudi Arabia ये टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद कंट्री सिलेक्ट कीजिए इंडिया। उसके बाद डन।
दोस्तों ये छोड़ सकते हो, कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद नो नेक्स्ट, उसके बाद पूरा नीचे आइए। नीचे आके दोस्तों एक्सेप्ट कीजिए। एक्सेप्ट करने के बाद आप एक यूज़र आईडी पासवर्ड टाइप कीजिए। तो मैं जल फटाफट से यूज़र आईडी और पासवर्ड नया बना लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने नया बना लिया यूज़र नेम और पासवर्ड। उसके बाद नेक्स्ट, अभी एक सिक्योरिटी पूछ रहा है, आप नया एक सिक्योरिटी बना लीजिए। तो मैं एक सिक्योरिटी टाइप कर रहा हूँ। उसके बाद रीटाइप। सिक्योरिटी बनाने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऑफशोर सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट। तो ये जो रिक्वेस्ट है ये अभी आपका जो ऑफशोर है ऑफशोर में रिक्वेस्ट भेजा गया है। यहाँ पे बोल रहा है 15 डेज का अंदर आप ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करना होगा, नहीं तो रिजेक्ट हो जाएगा। ऑफशोर में जाके देखिए, ऑफशोर लॉगिन कीजिए। उसके बाद माई सर्विस में जाइए, उसके बाद क्लिक सर्विस में क्लिक कीजिए, उसके बाद जनरल सर्विस, उसके बाद काबुल में जाइए। काबुल में जाके अप्रूव पेंडिंग रिक्वेस्ट, उसमें अप्रूव कीजिए। तो मैं अभी ऑफशोर में जाके आप लोगों को दिखा रहा हूँ कैसे अप्रूव करना है। गो टू ऑफशोर क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आपका ऑफशोर अकाउंट में लेके जाएगा। यहाँ पे इंडिविजुअल क्लिक कीजिए और पहले लैंग्वेज सिलेक्ट कीजिए इंग्लिश। उसके बाद आपका ऑफशोर आईडी पासवर्ड टाइप कीजिए। तो मैं फटाफट से ऑफशोर का आईडी पासवर्ड टाइप कर रहा हूँ। दोस्तों मैंने ऑफशोर का आईडी पासवर्ड टाइप कर दिया। उसके बाद लॉगिन, तो ओटीपी मांग रहा है five two double five, five two double five. उसके बाद लॉगिन। तो दोस्तों ऑफशोर ऑलरेडी लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सर्च का बटन है, उसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे काबुल लिखिए, क्यू क्यू लिखने के बाद दोस्तों आ चुका है काबुल, उसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे जाइए। नीचे जाके देखिए दोस्तों view pending request, view accept request. दोस्तों व्यू पेंडिंग रिक्वेस्ट में क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों देखिए bank albilad.
व्यू करने के बाद दोस्तों देखिए जो बैंक का आप रिक्वेस्ट भेजा था ये यहाँ पे शो कर रहा है bank albilad, तो इसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे देखिए दोस्तों डिटेल्स, उसमें क्लिक कीजिए। उसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे I agree में टिक कीजिए और ये भी टिक मार्क कीजिए। उसके बाद एक्सेप्ट, एक्सेप्ट में क्लिक, क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों are you sure you want to accept the request, तो कंफर्म कीजिए। कंफर्म करने के बाद दोस्तों देखिए the request approved, sorry the request approval has been send successfully. तो दोस्तों सक्सेसफुल हो चुका है। तो अभी बैक कीजिए। बैक करने के बाद आपका जो बैंक है, बैंक में आइए, इंजाज में आके नीचे देखिए होम, होम पेज, इसमें क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो आईडी पासवर्ड आपने क्रिएट किया था ये यहाँ पे टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद लॉगिन, तो मैं टाइप कर रहा हूँ अभी। दोस्तों मैंने आईडी पासवर्ड टाइप कर दिया। उसके बाद रिमेंबर मी उसमें टिक मार्क कीजिए। टिक मार्क करने के बाद लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद अपना मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजेगा, ये यहाँ पे टाइप कीजिए। ओटीपी आ चुका है three zero two seven, three zero two seven. दोस्तों देखिए ऑलरेडी ओपन हो चुका है। अभी बोल रहा है जाओ जो आपका एटीएम कार्ड है उसका पिन सेट करने के लिए, तो सेट, सेटअप पिन में क्लिक कीजिए। तो अभी पिन सेट कीजिए। तो मैं पिन सेट कर रहा हूँ अभी। दोस्तों रीटाइप करने के लिए देखा रहा है, फिर रीटाइप कीजिए। दोस्तों रीटाइप कर दिया। उसके बाद देखिए ऑटोमेटिकली ओपन हो चुका है आपका अकाउंट। यहाँ पे नाम शो कर रहा है, देखिए दोस्तों यहाँ पे card number, issue date, expiry date, और नीचे देखिए दोस्तों card status active, IBN number और अवेलेबल बैलेंस। और दोस्तों ऐड बेनिफिशियरी में जाके बेनिफिशियरी ऐड करके आप इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान कोई भी मुल्क में पैसा भेज सकते हो, बिल्कुल फ्री चल रहा है दोस्तों अभी। और ऐड बेनिफिशियरी में जाके बेनिफिशियरी ऐड कीजिए। तो नेक्स्ट मैं वीडियो बनाऊंगा कैसे बेनिफिशियरी ऐड करना है, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए।